हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं आपका favourite channel Garden Gyan. Thank you. नमस्कार दोस्तों, Garden gyan चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं क्राइसेंथेमम। हाँ दोस्तों, गुलदावड़ी। ये देखिए, ये दोस्तों नवंबर दिसंबर में खिलता है अक्सर और लेट होने पर जनवरी पर। लेकिन दोस्तों इसे आप दोबारा कैसे खिला सकते हैं, ये वीडियो उसके बारे में है, आइए देखते हैं। पहली चीज़ मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, ये दूसरी बार खिला है। देखिए पहली बार ये सब खिले थे जो मैं काट दिया हूँ और काटने के बाद दोस्तों ये रीब्लूम किया है। तो ये दोस्तों एक ट्रिक है। पहला चीज़ है दोस्तों, इसे आप अक्टूबर से ही लगाना शुरू कर दीजिए। अक्टूबर पर आप इसे लगाते हैं तो ये पचास दिन का टाइम लगाता है, फिर इसमें ब्लूम आता है और बहुत हैवी ब्लूम करता है। और दोस्तों ब्लूम अगर इस पर आ जाता है आपका दिसंबर लास्ट या फिर जनवरी फर्स्ट पे, तो दोस्तों आगे एक महीने तक ये फूल देता है। और ये देखिए, ये सब नए नए सूट आए हैं। ये ऊपर कट कर देने पर दोस्तों ऐसा ही होता है। और जैसे ही ये दोस्तों खिल जाए आपका, आप इसे पाँच छः इंच छोड़ के काट दीजिएगा। तो इससे क्या होता है दोस्तों, नए नए सूट आते हैं और साइड सूट भी आते हैं। और देखिए वहाँ पे बर्ड्स भी आ गए हैं। तो ये ऐसे करने पर दोस्तों फरवरी लास्ट या फिर मार्च में आपका रिब्लूम करता है। और दोस्तों इसको कट करने पर और एक फ़ायदा है इसका, देखिए जो साइड सूट आते हैं ये सब एक एक नए प्लांट बन जाते हैं और ये आपको अगस्त में काम देता है दोस्तों। यहाँ यहाँ से आप कटिंग लेके लगा सकते हैं और ऊपर जो प्लांट आपका रहता है उससे आप कटिंग नहीं बना सकते। तो ये जो यंग सूट हैं दोस्तों, ये आगे चल के आपके लिए मदर प्लांट बन के रहेंगे। और ये देखिए ऐसा मैं सब में काट दिया हूँ दोस्तों और नए नए सूट आ रहे हैं। बस आपका सॉइल सैंडी सॉइल होना चाहिए और वहाँ पे गोबर का खाद होना चाहिए। तो ये नए नए सूट बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं और जितना रूट ग्रोथ होता है उनका, ये उतने अच्छे से बढ़ पाते हैं। और थोड़ा डीएपी भी आप ऐड कर सकते हैं। तो ये जो नए नए सूट आते हैं वो बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी से ग्रो करते हैं। और देखिए मैंने मेरे सारे प्लांट को काट दिया है दोस्तों और ये सब मेरे मदर प्लांट बन के रहेंगे। और कुछ कुछ सूख भी जाते हैं लेकिन मैक्सिमम दोस्तों बच जाते हैं। ये देखिए सैंडी सॉइल है और हार्ड सॉइल आप मत लीजिएगा। हार्ड सॉइल लेने पर ये साइड सूट नहीं देता है और ग्रोथ भी अच्छा नहीं आता है, क्योंकि इसका रूट बहुत ही नाजुक होता है और रूट बहुत अच्छे से ग्रो करता है तो प्लांट भी बहुत हेल्दी रहता है दोस्तों। और इसमें आप कोकोपीट भी मिला सकते हैं। कोकोपीट अगर सैंडी सॉइल में मिल जाए तो गुलदाउदी के लिए बहुत अच्छा रहता है दोस्तों। और मेरे सभी प्लांट बाद में दोस्तों मिल जाएंगे, इसीलिए मैं इससे मार्कर से सबका नेम लिख दूंगा, तो आगे पता चलेगा दोस्तों कौन सा बचा है और कौन सा नहीं। और ऐसे अगर आप मदर प्लांट को बचा लेते हैं दोस्तों तो बहुत अच्छा रहता है। और ये देखिए, ये मेरा पॉम वेराइटी है, ये पिछले दस साल से मेरे पास है।
और ये भी दोस्तों अभी देखिए यहाँ से मैं काट दूंगा इसको, क्योंकि फ्लावर फेड हो चुके हैं और मज़ा नहीं आ रहा है। तो इसको अभी काट देने पर ये 20-25 दिन में दोस्तों साइड सूट दे देगा। और उसी सूट से अगर आप दोस्तों फ्लावर नहीं भी लेते हैं तो अच्छा है, क्योंकि प्लांट का ग्रोथ अच्छा रहता है। और ये देखिए उसमें फ्लावर भी मैं ले लिया हूँ और बहुत सारा खिल भी गया है। और दोस्तों इसको भी मैं काट दूंगा कुछ दिन के बाद। तो ऐसे आप बहुत बार खिला सकते हैं गुलदाउदी को। कुछ लोग क्या करते हैं दोस्तों, गुलदाउदी खिलने के बाद उसे अपरूटेड करके फेंक देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। देखिए कितना प्यारा प्यारा फूल दिया है और कम देता है फूल, लेकिन दोस्तों फिर भी देखिए बहुत सारा है। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा। फिर जल्द मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।